रियालिटी शो बिग बॉस और कंटेस्टन के बीच रुमैंस का तो जैसे गहरा नाता है अभी तक बिग बॉस साथ अलग-अलग सीजन्स में आ चुका है और घर के बाकी जगड़े और लफडों के बीच सबसे ज़ादा हर बार जिस चीज की चर्चा होती है वो है बिग बॉस के अंदर के रुमैंस की अब शो के फर्स सीजन को ही ले लिचे जहां बाकी कंटेस्टन्स के साथ ही एंट्री हुई थी मॉडल आर्यन वैद और अनुपमा वर्मा की बिग बॉस के घर के अंदर इनीशल दिनों में ही आर्यन और अनुपमा की बीच प्यार की खिचड़ी पकने लगी हलाकी जैसे ही शो खत्म हुआ इनकी प्यार की कहानी का भी दी एंट हो गया लेकिन बिग बॉस के सीजन दो का तो किस सही एकदम अलग रहा इस सीजन में आये राहुल महाजन और फायल रोहतगी पहले से ही एक दूसे को जेच कर रहे थे जिसका नमूना इन दोनों ने कई बार शो पर भी दिखाया लेकिन वक्त के साथ साथ रहुल महाजन की लोयल्टी पायल से हट कर मौनिका बेदी पर शिफ्ट हो गई और मामला लव ट्राइंगल तक पहुँच गया बिग बॉस सीजन फोर में बिग बॉस का घर एक नहीं बलकि दो दो लव स्टोरी का गवाह बना एक तरफ पाकिस्तान से आई बीना मलेक और मौडल आक्टर अश्मित पठेल के इंटेंस लव स्टोरी ने तो शो को कई बार कॉंट्रोवर्सी में डाला सब कुछ नजर आ रहा है दिन है ये रात नहीं क्या है कुछ भी नहीं है अगर होटों पे है खामोशी मगर बातें कर रही है बातें कर रही है नजर चुपके चुपके तो दूसरी तरफ टीवी अक्टरेस सारा हान के बॉर्ट फ्रेंड अली मर्चन ने शो पर ही सारा से शादे तक रचा डाली हलाकि इस शो के खत्म होने के बाद इन दोनों ही रिष्टों का हैपी एंडिक नहीं हो पाया लेकिन बिग बॉस सीजन फाइब की लव स्टोरी को आज की डेज में हम सक्सेस्फुल कहेंगे क्योंकि पूजा बेदी और स्काई के बीच शुरू हुआ रुमैंस आज भी जिन्दा है और स्काई ने तो पूजा के नाम का टैटो भी बनवा लिया है और अब बात बिग बॉस के लास्ट सीजन की जहां दो नई प्रेम कहानियों की शुरूआत हुई वहर खान और कुशाल तरन के बीच प्यार की यहीं शुरूआत हुई जैसा है इधर का नजारा ओ वैसा ही उधर का समा दिल में कैसी कसक सी जगी दोनों जानिब बरबर लगी देखो तो इधर से देखो तो इधर से उधर चुपके चुपके साथ ही बिग बॉस का ये सीजन तनेशा मुखरजी और अर्मान कोहली के प्यार का भी गवाह बना तो पैरलेल लव स्टोरीज ने शो को कितना स्पाइस अब क्या होगा ये तो हम सब ने देखा अब बिग बॉस सीजन आज का आगाज होने वाला है और इस शो के चाहने वाले एक बार फिर इस सीजन की लव स्टोरी के इंतसार में बैठे है